और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज श्रावण कृष्ण पक्ष की उदया तिथि अष्टमी और सोमवार का दिन है। अष्टमी तिथि आज सुबह सात बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगी, उसके बाद नौवीं तिथि लग जाएगी। आप जानते हैं कि हर महीने के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को दुर्गाष्टमी का व्रत किया जाता है। इस दिन व्रत करके माता दुर्गा की पूजा करने का विधान है। आज ऐसा करने से जातक पर देवी दुर्गा का आशीर्वाद सदैव बना रहता है और जीवन में सुख समृद्धि भी बनी रहती है। साथ ही आज देर रात दो बजकर सत्तावन मिनट तक इंद्र योग रहेगा। इंद्रयोग के दौरान राज्य पक्ष के कार्यों में अथवा सरकारी कामों में सफलता जरूर मिलती है। इसके अलावा आज देर रात तीन बजकर दो मिनट तक अनुराधा नक्षत्र रहेगा। आकाशमंडल में स्थित सत्ताईस नक्षत्रों की गिनती में से अनुराधा सत्रहवां नक्षत्र है। अनुराधा नक्षत्र के स्वामी शनिदेव हैं और इसकी राशि वृश्चिक है, जबकि वनस्पतियों में इसका संबंध मौलशी के पेड़ से बताया गया है। मौलशी के पेड़, उसकी लकड़ी से बनी माला और अनुराधा नक्षत्र व्यक्ति को स्वतंत्रता प्रदान करने वाले हैं। ये उन्मुक्त जीवन की प्रेरणा देते हैं और बंधनों से मुक्ति में सहायक होते हैं। मौलशी के अरोमा बहुत सी स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों को दूर करने में सहायक भी है। लिहाजा जिन लोगों का जन्म अनुराधा नक्षत्र में हुआ हो या जिनकी, तो उन लोगों को आज के दिन अनुराधा नक्षत्र के दौरान मौलशी के पेड़ की उपासना करनी चाहिए। साथ ही मौलशी के पेड़, उसकी लकड़ियों, फल या पत्तियों को किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए और न ही उन्हें किसी तरह से उपयोग में लेना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। तो ये थी चर्चा आज दुर्गाष्टमी, इंद्रयोग अनुराधा और अनुराधा नक्षत्र की। और अब बात करते हैं आज श्रावण के महीने में के चौथे सोमवार की। आज श्रावण महीने का चौथा और आखिरी सोमवार है। हमने कई बार चर्चा की है कि श्रावण महीने के दौरान पड़ने वाले सोमवार का शास्त्रों में बड़ा ही अधिक महत्व बताया गया है। आप जानते हैं कि श्रावण महीने के प्रत्येक सोमवार को भगवान शिव की पूजा अर्चना करने का विधान है। इस दिन व्रत कर भगवान की शिव की उपासना करने से जीवन में हर प्रकार के सुख सुविधाओं की प्राप्ति होती है। खासतौर पर इस दिन कुंवारी कन्याएं व्रत करके सुयोग्य वर पाने की कामना करती हैं। इसके अलावा आज देर रात एक बजकर सोलह मिनट पर सूर्यदेव सिंह राशि में प्रवेश करेंगे और सोलह सितंबर की देर रात एक बजकर बारह मिनट तक यहीं पर गोचर करते रहेंगे। उसके बाद कन्या राशि में प्रवेश कर जाएंगे। सूर्य के इस गोचर का शुभ फल सुनिश्चित करने के लिए और अशुभ फलों से बचने के लिए क्या उपाय करने चाहिए, इसकी विस्तृत चर्चा हम कल करेंगे। तो ये थी चर्चा आज श्रावण के चौथे सोमवार और सूर्य के सिंह राशि में गोचर की। और अब बात करते हैं कि श्रावण के चौथे सोमवार और दुर्गा अष्टमी के दिन किए जाने वाले खास उपायों के बारे में। अपने अच्छे स्वास्थ्य के लिए और एक बेहतर जीवन के लिए आज स्नान आदि रोजमर्रा के कार्यों से निवृत्त होकर अपने घर के आसपास किसी शिव मंदिर में जाएं। वहां जाकर शुद्ध जल में दूध और गंगा जल डालकर शिवलिंग पर चढ़ाएं। साथ ही भगवान से अपने अच्छे स्वास्थ्य और बेहतर जीवन की प्रार्थना करें। और आज माता दुर्गा का मंत्र जरूर पढ़ें, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे।
ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे माता दुर्गा का मंत्र पढ़ें और सांब शिव की उपासना करें, मतलब माता सहित भगवान शंकर की उपासना करें। अपनी धन संपत्ति में वृद्धि के लिए और अपने घर की तिजोरियों को हमेशा भरा रखने के लिए आज आप सवा किलो साबुत चावल लें, उसमें कुछ चावल शिव मंदिर में चढ़ाएं और बाकी चावलों को किसी जरूरत जरूरतमंद को में बांट दें। और भगवान शिव को चावल अर्पित करते समय मंत्र पढ़ें, सांब शिवाय नमः, सांब शिवाय नमः। सांब मीन्स स अम्ब, माता सहित, सांब शिवाय नमः। मानसिक रूप से शांति प्राप्त करने के लिए और अपने अंदर पॉजिटिव ऊर्जा की बढ़ोतरी के लिए आज भगवान शिव की मूर्ति या तस्वीर के आगे आसन बिछाकर बैठ जाएं। मूर्ति स्थापना और आसन बिछाते समय इस बात का ध्यान रखें कि आपका मुंह पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए और भगवान की प्रतिमा ठीक आपके सामने होनी चाहिए। इस तरह सब अच्छे से व्यवस्थित होने के बाद केवल ओम शब्द का तेज आवाज में गहरी सांस लेकर ग्यारह बार उच्चारण करें। पूरी आवाज में कीजिए, ओम पूरा जोर से कीजिए। आज ऐसा करने से आपको मानसिक रूप से शांति प्राप्त होगी और आपके अंदर पॉजिटिव ऊर्जा का समावेश होगा। आपको या आपके परिवार के किसी भी सदस्य को कोई स्वास्थ्य संबंधी समस्या है और आप उससे जल्द से जल्द छुटकारा पाना चाहते हैं तो आज शाम के समय घर में किसी एकांत जगह पर आसन बिछाकर बैठ जाएं और महामृत्युंजय मंत्र का ग्यारह बार जप करें। मंत्र आप जानते हैं, ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्। मंत्र जाप करते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आपके सामने न कोई आए और जाप के बाद सबसे पहले भगवान शिव के दर्शन करें। आज के दिन ऐसा करने से स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से जल्द ही छुटकारा मिलेगा। समाज में अपना प्रभाव और अपना रुतबा कायम रखने के लिए और राजा के समान जीवन जीने के लिए आज के दिन बालू, राख, बालू, भस्म, गुड़ और मक्खन मिलाकर शिवलिंग बनाएं। बालू, भस्म, गुड़ और मक्खन मिलाकर शिवलिंग बनाएं, उसका विधि विधान से पूजन करें और, और साथ में देवी के मंत्र पढ़ें। या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। और फिर शिवलिंग का विधि विधान पूर्वक पूजन करके और पुनः एक सौ आठ बार माता का मंत्र पढ़ के बाद में उस बालू और भस्म से बनी शिवलिंग को शिव मंदिर में जाके रखाइए। आज के दिन ऐसा करने से समाज में आपका रुतबा बढ़ेगा और आप एक अच्छा जीवन बिताएंगे। और देखो, शिवलिंग बनाते समय शिवलिंग आपके अंगूठे से बड़ा होना चाहिए और आपके वितस्ति यानी अंगूठे से लेके कनिष्ठिका को फैलाने में जितना डिस्टेंस है इससे छोटा होना चाहिए और अंगूठे से बड़ा होना चाहिए। ये प्रमाण उसका। शत्रुओं को परास्त करने के लिए और मुकदमे में जीत हासिल करने के लिए आज शिवलिंग पर ओम नमः शिवाय बोलते हुए धतूरा चढ़ाइए।
आज के दिन ऐसा करने से आपको शत्रुओं पर विजय विजय मिलेगी और मुकदमे में जीत हासिल होगी। मनचाहा जीवन साथी पाने के लिए अगर आपकी पहले से शादी हो चुकी है तो उसमें प्यार को बरकरार रखने के लिए आज दूध में थोड़ा सा केसर और कुछ फूल डालकर शिवलिंग पर चढ़ाएं। आज के दिन ऐसा करने से आपको मनचाहा जीवन साथी मिलेगा और आप दोनों के बीच प्यार बना रहेगा। आपके घर की सुख समृद्धि को किसी की नज़र न लगे, इसके लिए आज हाथ में जौ का आटा लेकर भगवान शंकर के चरणों में स्पर्श कराकर बाद में उस जौ के आटे की रोटियां बना लें और गाय के बछड़े या बैल को खिला दें। आज के दिन ऐसा करने से घर की सुख समृद्धि को किसी की नज़र नहीं लगेगी। अपने किसी महत्वपूर्ण काम में सफलता पाने के लिए आज बेलपत्र से भगवान शंकर का पूजन करें। शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाते समय ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप जरूर करें। आज ऐसा करने से आपकी संतान की तरक्की तय होगी। अगर आपको हर समय किसी न किसी चीज़ का भय बना रहता है तो इसके लिए आज शाम के समय शिव जी की प्रतिमा के आगे दीपक जलाकर आसन बिछाकर पश्चिम दिशा की ओर मुंह करके बैठना चाहिए और संभव हो तो रुद्राक्ष या चंदन की माला से ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करना चाहिए। अगर आपके पास रुद्राक्ष या चंदन की माला नहीं है तो कर माला पर गिनकर 108 बार, हाथ पे गिन के 108 बार मंत्र का जाप कर लें। आज के दिन ऐसा करने से आपको कभी किसी चीज़ का भय नहीं होगा और स्वयं के अंदर एक नई ऊर्जा महसूस करेंगे। अगर आप सुंदर स्वस्थ काया और परम सुख की प्राप्ति करना चाहते हैं तो आज आपको स्नान आदि के बाद साफ कपड़े पहनकर देवी दुर्गा के इस मंत्र का जाप करना चाहिए। मंत्र है देहि सौभाग्यमारोग्यम देहि मे परमं सुखम रूपम देहि जयम देहि यशो देहि दुषो जहि। देहि सौभाग्यमारोग्यम देहि मे परमं सुखम रूपम देहि जयम देहि यशो देहि दुषो जहि। आज के दिन आपको 11 बार इस मंत्र का जाप करना चाहिए और मंत्र जाप के बाद देवी माँ को प्रणाम करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपको सुंदर स्वस्थ काया और परम सुख की प्राप्ति होगी। अगर आप अपने जीवन में देवी माँ की कृपा बनाए रखना चाहते हैं और अपने कामों में परिवार का सहयोग बनाए रखना चाहते हैं तो आज आपको किसी छोटी कन्या में माँ दुर्गा का ध्यान करते हुए आशीर्वाद लेना चाहिए और उसको भेंट स्वरूप कुछ न कुछ देना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके जीवन में देवी माँ की कृपा बनी रहेगी और आपको अपने कामों में परिवार का सहयोग मिलता रहेगा। तो ये थी चर्चा श्रावण के चौथे सोमवार और दुर्गाष्टमी के संयोग में किए जाने वाले खास उपायों के बारे में, जिसे करके आप अपने जीवन में चल रही समस्त समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। उम्मीद है कि आप इस चर्चा का फायदा जरूर उठाएंगे।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।